Anoop Sihag आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel math by Anoop Sihag में। हमारा कोर्स स्टार्ट था क्लास 11th, जिसमें हम चैप्टर नंबर फर्स्ट डिस्कस कर रहे थे। आज हम उसके लेक्चर नंबर ट्वेल्थ के बारे में डिस्कस करेंगे। हमारे लेक्चर की शुरुआत करें उससे पहले एक और, जो बच्चा आज चैनल पर पहली बार आया है, चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को ऑन करे, क्योंकि जैसे हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो उसके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और वो हमारे नए लेक्चर को सुन सके। देखिए हमारे पास जो ये एक्सरसाइज है chapter 1st की 1.5 अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, और इसमें मैं बात करता हूँ, यहाँ तक हमने 5 क्वेश्चन कर लिए थे, 6 से आगे के क्वेश्चन आज हमारे होंगे। 3 क्वेश्चन बचे हमारे पास। इन तीनों क्वेश्चन में एक में तो बनाना वेन डायग्राम। ये वेन डायग्राम होता क्या है, किसी भी चीज़ को शो करने का। भाई हम ये करते कि मान लेते हैं ये इंडिया है, मान लेते हैं ये बरवाड़ा है, मान लेते हैं ये हिसार है, मान लिया कुछ, कहीं नहीं कहते नहीं, ऐसे ही मान लेते हैं। जो उसका हमने थिंक सोची उस डायग्राम को क्या बोला जाता है, वेन डायग्राम। पर्टिकुलर एक का होता है, दो का होगा तो उसका सोच लेंगे ये है, दोनों के बीच में कॉमन हिस्सा बनाना हो तो ये सोच लेंगे। जैसे दो भाई है, एक भाई की जगह ये है, दूसरे भाई की जगह ये है, फिर बोलेगा ये ऐसे क्यों कर दिया, वो बोलेगा ये दोनों के सिर की जगह है, कॉमन है। जो वेन डायग्राम क्या है, प्रवृत्ति है उस एरिया को शो करने की। तो हम क्वेश्चन में बढ़े, इसने बोला कि A union B, A union B के कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम बनाइए। कैसे बनेगा, देखिए पहले हम ए यूनियन बी बनाते हैं। ए यूनियन बी क्या होता है, एक ए है एक बी है, इनके बीच का जो ये सारा पार्ट है ना, ये एक हमारे पास ए है, इसको हम बी बोलते हैं, और ये पूरे के बाहर जो जिसमें से ये सेलेक्ट किए जाते हैं, जिसमें से कोई भी सेट बनाया जाता है, उस पूरे को बेटा ब्रह्मांड कहते हैं। यहाँ पर हम उसको क्या नाम देते हैं, यूनिवर्सल सेट। क्या नाम देते हैं इसको, यूनिवर्सल। ये यूनिवर्स हो गया आपका। इसने बोला ए यूनियन बी, कॉम्प्लीमेंट का मतलब न होना। पहले आप ये देखिए ए यूनियन बी क्या होगा, ये सारा हिस्सा ना जो आपका, ये क्या है, ए और बी का यूनियन है। यूनियन का मतलब होता है टोटल, जिसमें ए भी है बी भी है और दोनों का कॉमन पार्ट भी है। इस पूरे पार्ट को ए यूनियन बी कहते हैं, इस पूरे पार्ट को बेटा।
ए यूनियन, यूनिवर्सल नहीं है ये, यूनियन, ये यूनियन बी है। ऊपर क्या अप्लाई कर दिया बेटा इसने, कॉम्प्लीमेंट। ये कहता ए यूनियन बी नहीं होना चाहिए, वो हिस्सा सेलेक्ट कर दो आप यूनिवर्सल में से जहां पे ये नहीं है। तो हमारा ये जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा क्या बोला जाएगा बेटा, यहाँ पर ए यूनियन बी का कोई भी एलिमेंट नहीं है, ना ए का है इसमें और ना बी का है। जो मैंने रेड से शो किया है, जो रेड से शो किया है बेटा, हम लिखेंगे A union B, A union B का जो कॉम्प्लीमेंट है वो किस पार्ट से शेडेड किया गया हमने यहाँ पे ग्राफ में, रेड से, ठीक है। जिसके पास एक ही है, एक ही मार्कर है, तो वो ऐसे भी शो कर सकता है कि जो ये वाली ऐसी लाइन होगी हॉरिजेंटल, ये तो ए यूनियन बी के लिए, और जो वर्टिकल लाइन है फिर बाकी सबको कैसे शो कर देंगे हम, वर्टिकल में, हम इसको वर्टिकल में शो कर देंगे। ये शो करेंगे जो ये वर्टिकल में शो करेंगे तो ये बेटा क्या बताएगा हमारे पास, वेन डायग्राम का मतलब नोटिफिकेशन। जैसे हमने मानचित्र नहीं देखे, मानचित्रों में कई बार ये होता है भाई यहाँ पे कैसी मिट्टी है, यहाँ पे दोमट है, जलोढ़ है, कैसी मिट्टियाँ हैं, वाता भौगोलिक स्थिति को शो करने के लिए वही भौगोलिक स्थिति यहाँ पे है उस सेट की। हम इसको ऐसे शो कर देंगे कि भाई यहाँ पर ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट है, बस बेटा ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, ए का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, ये सारा यूनिवर्स, ये ए, ये बी बना लिया। ए का कॉम्प्लीमेंट सेलेक्ट करता हूं मैं पहले, जहां पर ए नहीं है, जहां पर ए नहीं है उसको मैं ऐसे शो करूंगा। ये समझना बहुत इजी हो जाता है यहां से। जहां पर ए नहीं है, जैसे ये ए है और ये क्या है बेटा बी, जहां पर ए नहीं है मैं वहां पर ऐसे ऐसे लिख दूंगा। यहां पे लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता, क्यों, ए का हिस्सा है। यहां पर देखिए, यहां पर कोई ए नहीं है, ये जो पार्ट है बेटा यहां पर ए का कोई भी हिस्सा नहीं है, ये वाला सारा जो हमने हॉरिजेंटल लाइन से छोटे छोटे डैश से शो किया है। यहां पे लिखूंगा गलत हो जाएगा क्योंकि ये तो ए है, कॉम्प्लीमेंट क्या कहता है बेटा, ए का न होना, तो ये वाला सारा पार्ट, सारे का सारा पार्ट आ गया। फिर बी का कॉम्प्लीमेंट, मैं बी के कॉम्प्लीमेंट को ऐसे शो कर देता हूं, ये बी का कॉम्प्लीमेंट शो कर दिया मैंने। बिल्कुल इजी हो जाता है यहां से समझना वेन डायग्राम कि बी के कॉम्प्लीमेंट को ऐसे शो कर दिया, तो बी का कॉम्प्लीमेंट जहां पर बी नहीं है, यहां पर बी है नहीं है, इस सारे पार्ट में बेटा बी का कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। और मैं ये रेड से शो करने लग जाता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा आपको क्लियरली शो हो जाए। ये बी का न होना है, कोई कह देगा यहाँ पे क्यों लिख दिया, अरे ये ए है, यहाँ पर बी तो नहीं है। तो ये देखिए बेटा, ये ये इसमें तो कोई कोई भी नहीं आएगा, ये पार्ट खाली ही रहेगा क्योंकि यहाँ पे ए और बी दोनों है। ठीक है, ये हमने क्या लिखना, बी का न होना, बी का न होना है तो यहाँ पर ये हमने गलत कर दिया क्योंकि बी का न होना है, यहाँ पे तो बी है, हमने क्या बात करनी बेटा, बी का न होना। ठीक है, ये आ गया, लिख दिया, दोनों का पहचान बना ली भाई, यहाँ पे ए है और यहाँ पर बी है। बी का ए का न होना भी पता कर लिया और बी का न होना भी पता कर लिया, कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग। फिर दोनों के बीच में इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन बताइए बेटा क्या होता है, ए इंटरसेक्शन बी क्या होता है बताओ, शाबाश। ए इंटरसेक्शन बी का मतलब होता है जहां पर ए और बी के बीच का कॉमन। इस बार है ए का कॉम्प्लीमेंट और बी का कॉम्प्लीमेंट, ये कहता है जहां पर ए का कॉम्प्लीमेंट है मतलब ए का न होना है और बी का न होना है, उसमें से कॉमन हिस्सा जो दोनों प्रेजेंट है, इस हिस्से में बेटा दोनों प्रेजेंट है, क्योंकि इंटरसेक्शन का मीनिंग क्या है, जो दोनों है, बस जो दोनों है, यहाँ पे दोनों है, यहाँ पे दोनों है, यहाँ पे एक पार्ट है, यहाँ पर एक पार्ट है, तो इनमें से यहाँ से तो कोई भी एलिमेंट नहीं आ रहा, किसमें, कॉम्प्लीमेंट में। दोनों का जो इंटरसेक्शन है यहाँ का कोई पार्ट पार्टिसिपेट नहीं करेगा, बाकी जो हिस्सा रह गया वो वो हिस्सा रह गया बेटा जहां पर दोनों प्रेजेंट है। तो वो कैसे लिखा जाएगा, हम इसको लिखेंगे यूनिवर्सल में से, पूरे यूनिवर्सल में से कौन नहीं आया बताइए, पूरे यूनिवर्सल आया लेकिन कौन नहीं आया, ये नहीं आया, और इन दोनों को क्या लिखते हैं बेटा, ए यूनियन बी, दोनों इकट्ठे हैं जो A union B. Venn diagram से अकेला ए ये है, ये अकेला बी है, ये दोनों के बीच का कॉमन है, इसको हम ए इंटरसेक्शन बी कहते हैं। ये पूरा जो पार्ट है ये बेटा क्या बोला जाता है, ए यूनियन बी, क्योंकि इंटरसेक्शन मैंने जब बताया था स्टार्टिंग में, जब ये एक्सरसाइज स्टार्ट की थी ए इंटरसेक्शन बी 1.4 में, इंटरसेक्शन का मतलब कॉमन होता है और यूनियन का मतलब टोटल होता है। तो ये सारे पार्ट जब हमने लिए थे उसमें यूनियन बना दिया, फिर उसको इजी से समझने का तरीका बनाया था। तो बेटा आपका ये पार्ट भी क्लियर हो गया होगा, यूनिवर्सल में से माइनस कर देंगे, ठीक है। और इसका प्रोबेबिलिटी में भी यूज़ होगा, ऐसे क्वेश्चन आएंगे, हमारा 16 चैप्टर है +1 में, वहाँ पर इसी का यूज़ होने वाला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, ये वाले पार्ट अक्सर इंपॉर्टेंट है जो ये नीचे लिख रहा है, ये यूनिवर्सल में से, लेकिन प्रोबेबिलिटी का यूनिवर्सल क्या होता है बेटा, एक वहां पर एक माइनस ए यूनियन बी लिखा जाएगा। अगला देखिए ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट।
ए इंटरसेक्शन बी, पहले ए इंटरसेक्शन बी निकाल लीजिए और उसका कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए। तो देखिए क्या होगा, ये देखो बेटा, ए इंटरसेक्शन बी कैसे बनेगा, एक पार्ट ए एक पार्ट बी। पहले ए इंटरसेक्शन बी निकालो, ये पार्ट आया, बस यही है इंटरसेक्शन बी और कुछ नहीं है। फिर बोला इसका कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट का मतलब जहां पर ये नहीं है, कहां कहां नहीं है बेटा, ये ये इसके बाहर की जो सारी वैल्यू है ना, यहां पर ये प्रेजेंट नहीं है। तो हमारे पास जो रेड रेड है वो हमारा रेड रेड जो हमने छोटे छोटे सर्कल बनाए हैं, ये ये हमारा रिजल्ट है। इसको हम बोलते हैं ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, कैसे शो किया जाए कि कितना हिस्सा है, ये सारा यूनिवर्सल है लेकिन उसमें से कौन नहीं बेटा, इंटरसेक्शन। इसको लिखा जाएगा यूनिवर्सल माइनस इंटरसेक्शन। और आप बच्चों को पता भी है, जैसे ए का ऊपर कॉम्प्लीमेंट था, यूनिवर्सल में से क्या माइनस कर दिया, ए। उसी तरह देखिए ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट है, उसी तरह पे समझिए सॉन्ग नया आ गया, ये तो था ए का कॉम्प्लीमेंट, यूनिवर्सल में से ए गया, अब ए इंटरसेक्शन बी पूरे के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है ना, जब भी पूरे के ऊपर कॉम्प्लीमेंट होगा बेटा, यूनिवर्सल में से उसी को क्या कर देना है, माइनस। देखिए यूनिवर्सल में से वही क्या कर दिया, माइनस। ठीक है, अब जो एक पार्ट रह गया ना, ए का कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, वो आप बच्चे स्वयं करोगे कि जहां पर न ए है और न बी है उसका यूनियन कैसे निकालेंगे। ये मैंने बनाया था ना, इसमें देख लेना आप कैसे बना था। जो ए वाला था वो तो कैसे बना था बेटा, यहाँ पे तो बी का, यहाँ पे तो बी आया था, इसमें ये ए आया था। ठीक है, मैं थोड़ा सा बस हिंट दूंगा, ए का न होना, बी का न होना, ना ए है ना बी है, उनका टोटल बनाना। जब यूनियन करते हैं ना, यूनियन में ए वाला पार्ट भी ले लेते अकेले अकेले, बी वाला भी ले लेते हैं, और जहाँ पर दोनों वो भी ले लेते हैं। अकेला ए है, इसमें अकेला बी है, और जो दोनों है, यूनियन करते समय सारी बातें साथ आ जाती है। बस क्या नहीं आया इसमें, ये इंटरसेक्शन नहीं आया। तो बस इसका जवाब होगा बेटा यूनिवर्सल में से ए इंटरसेक्शन बी क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे। ठीक है, एक थोड़ी सी बात और बता देता हूं मैं, जब भी अलग-अलग के ऊपर कॉम्प्लीमेंट होगा उसकी एक शॉर्ट फॉर्म बना देते हैं। जब भी अलग-अलग के ऊपर कॉम्प्लीमेंट होगा बेटा क्या लिखेंगे उसको, ए यूनियन बी। जब भी अलग-अलग के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है, पूरे के ऊपर कॉम्प्लीमेंट आ जाता है, ये रिजल्ट हमेशा इक्वल होते हैं।
ए, जब भी अलग अलग शॉर्ट ट्रिक बना लेंगे हम, जब भी अलग अलग के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है, पूरे के ऊपर कॉम्प्लीमेंट लेके आए, अलग अलग के ऊपर कॉम्प्लीमेंट था, पूरे के ऊपर कॉम्प्लीमेंट लेके आना चाहते हैं, पूरे के ऊपर लिखेंगे तो इनके बीच का सिंबल बदल जाता है। इसका मीनिंग यही होता है, ये और ये बात आपस में अब इक्वल है, ये और ये बात आपस में इक्वल। देखिए मतलब ये और ये क्वेश्चन आपस में इक्वल है, यही मीनिंग हो गया ना। देखो तस्वीर, ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट इक्वल है इसका, तो इसका रिजल्ट क्या है, यूनिवर्सल में से ए इंटरसेक्शन बी गया, और इसका भी क्या है बेटा, यूनिवर्सल में से ए इंटरसेक्शन बी गया। ऐसा ही अलग अलग इसके ऊपर था, इसके ऊपर भी बेटा अलग अलग था, तो मैं क्या लिखूंगा इसको, ए यूनियन हो जाएगा बी पूरे का कॉम्प्लीमेंट, और यूनिवर्सल में से बेटा इसी को हम क्या कर देंगे, आगे माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट जैसे यहां पर है, मैंने बस ये डार्क शो किया है कि ये हिस्सा है, और ये कैसे आएगा, जब हम पूरे यूनिवर्स में से क्या हटा देंगे, ए यूनियन बी हटा देंगे, ठीक है। इसका शो करने का तरीका ये है, universal minus A union B, क्योंकि ये ए यूनियन बी है, ए का कॉम्प्लीमेंट ये रेड रेड वाला है, ये रेड रेड वाला किसके इक्वल है, पूरे यूनिवर्सल में से ये हटा दो, पूरे यूनिवर्सल में से ये हटा देंगे, ठीक है। आशा करता हूं बेटा ये बात आपके समझ में आई होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थोड़ा सा टाइम लगा हुआ वेन डायग्राम को समझने में बेटा, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है, डायग्राम हमारे अंदर जो उसकी प्रवृत्ति नजर आ रही है ना, मान लेते हैं ये होगा, उस शो करने को जो मन में प्रवृत्ति भाई ये इतने की जगह होगी, उसी हिस्से को हम क्या कहते हैं, वेन डायग्राम कहते हैं। कई बार नहीं कहते मान ले तेरे पास इतनी जगह है, हमने उसको लेट किया, बस अपने आंकड़ों को प्रदर्शित कर दिया। दूसरे को कह देंगे तेरी जगह ये है, इनके बीच में अब तो कोई कॉमन हिस्सा नहीं है। अगर दो भाइयों की बात करें, एक भाई की जगह ये है, दूसरे भाई की जगह ये है, ये जो बीच की जगह आई बेटा ये कॉमन आ गई, ठीक है। हमने इत, ऐसा तो नहीं वो इतनी है, बस मानना भाई तेरी इतनी जगह, तेरी इतनी जगह, उस प्रवृत्ति को शो करना है जो हमारे माइंड में सेटअप है आकृति के द्वारा, उस आकृति का जो चित्रण होता है बेटा ये शो किया जाता है। इस शो को हम क्या बोलते हैं, वेन डायग्राम, ठीक है। आगे बात समझ में बेटा। अब देखिए ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और आज के लेक्चर में बेटा यही एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे और अगली एक्सरसाइज के मैं दो क्वेश्चन करवाऊंगा आपको, और कल वाले जो लेक्चर आएगा बेटा उसमें ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी बेटा नेटवर्किंग की प्रॉब्लम चल रही, इसलिए एक दो दिन लेक्चर में प्रॉब्लम होगी, आगे से ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और एक ये था, कुछ बच्चे पीछे रह गए हैं जो नए जुड़े थे, कोई फिफ्थ में लगा हुआ था, तो आप धीरे धीरे फर्स्ट की तरफ बढ़े बेटा, फर्स्ट को कंप्लीट करें, फिर हम सेकंड चैप्टर में एंट्री करेंगे, ठीक है। सेकंड चैप्टर करना बेटा ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। फिर ट्रिग्नोमेट्रिक धीरे धीरे हम आगे बढ़ते रहेंगे।
तो देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने कुछ लिखा है, आपको हेडिंग शो होने में थोड़ी बहुत दिक्कत हो तो मैं बता देता हूं इसमें क्या क्या है। देखिए बेटा, let U be the set of all triangle, U universal set है सारी ट्रायंगलों का, सारी ट्रायंगल आ गई भाई, कैसी ट्रायंगल हो, 60 डिग्री, 60 डिग्री, 60 डिग्री, एक ट्रायंगल 80, 40 और 60, ठीक है। ऐसी बहुत सारी ट्रायंगलें हो सकती, किसी का कुछ कोई राइट एंगल हो, को कुछ भी हो, राइट एंगल जैसे, अरे ये क्या हो गया बेटा, तूफान आ गया बीच में, 90 डिग्री हो गया, ये 45 हो, ये 45, ठीक है, 90 हो गया, ये 60 हो, ये 30 हो, ठीक है। स्मॉल एंगल के अपोजिट स्मॉल साइड होती है, लार्ज एंगल के अपोजिट लार्ज साइड होती है। ट्रायंगल इन ए प्लेन, एक प्लेन में बहुत सारी ट्रायंगलें हैं। A is the set of all triangle, A का मीनिंग है ए में जो ऑल ट्रायंगल है, ऑल ट्रायंगल्स, ए में इसने कहा कि एक ऐसा सेट बना रहा हूं मैं, A is the set of all triangle, A में सारी वो ट्रायंगलें हैं with at least one angle differ from 16, जिसका एक एंगल 60 से अलग है ही है, एक एंगल तो 60 से अलग होना चाहिए। मान ले किसी ट्रायंगल में एक 60 है तो ये कहता है at least one angle differ, कम से कम एक एंगल तो डिफरेंट होना चाहिए 60 से। तो एक 60 से डिफरेंट क्या लेंगे हम, मान लेते हैं 40 लेंगे, तो अगला क्या बचेगा बेटा, 80 बचेगा। उसने बोला कि at least one angle is differ from 60, 60 से तो अलग होना ही होना चाहिए, एक तो होना ही होना चाहिए। देखो इसमें एक 60 लिया मान लो, एक 60 हो सकता है एटलीस्ट, और बाकी 60 से क्या होंगे, अलग होंगे। जैसे मैं यहाँ पे 60 ले लूँ, ये 30 ले लिया, तो बेटा ये क्या हो जाएगा, 90। क्या मैं ऐसे कर सकता हूँ, 60 60 60, क्योंकि इसने बोला ही नहीं, इसने बोला कि 60 से अलग होना चाहिए एटलीस्ट, कम से कम उसके पास एक एंगल तो 60 से अलग हो। अगर मैं दो 60 के ले लूंगा तो फिर तीसरा भी 60 का आएगा, फिर तो मेरा ये सेट में हिस्सा नहीं ले सकता। क्यों? इसने बोला 60 के अलावा एट लीस्ट वन एंगल, कम से कम एक एंगल 60 से अलग होना चाहिए। दो भी अलग हो सकते हैं और तीनों भी अलग हो सकते हैं। आपका जवाब ये भी हो सकता है, एक 30 का हो जाए, एक 50 का, 80 और एक 100 का, ये आपका जवाब हो सकता है, क्योंकि डिफर फ्रॉम 60, सारे के सारे 60 से क्या है, अलग है। ये ए सेट है। इसने पूछा फिर ए का कॉम्प्लीमेंट। अब कॉम्प्लीमेंट क्या होता है बेटा, इसके अलावा जो भी रिजल्ट रह गया, तो इसने बोला कि 60 नहीं होना चाहिए, तो एक ही ऑप्शन बच गया अपने पास, ऐसी वो ट्रायंगल जिसके तीनों अंग, तीनों के तीनों एंगल कितने हो सकते हैं बेटा, 60 के।
तीनों के तीनों एंगल 60 के, क्योंकि इसने बोला डिफर होने चाहिए। और ये क्या बोलेगा फिर, अपोजिट। देखिए डिफर का अपोजिट क्या होगा, सेम। ये बोलेगा कि 60 के सारे क्या होने चाहिए, सेम। एक एंगल 60, एक एंगल 60, तीनों वो ट्रायंगल और उस ट्रायंगल का नाम बेटा क्या होता है जिसकी तीनों एंगल सेम है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल। साठ साठ एंगल है, क्योंकि इक्विलेटरल के सभी एंगल भी क्या होते हैं बेटा, सेम होते हैं, क्योंकि इसके अपोजिट ये साइड ये भी सेम, ये अपोजिट ये सेम, तो सारे एंगल ही आपस में क्या हो जाते हैं, सेम। ठीक है, अगला है ए यूनियन ए के कॉम्प्लीमेंट। ए, ये आ गया क्वेश्चन समझ में बेटा। नेक्स्ट है ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट। ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा ये बताना अब। ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट, इसका जवाब देना आपने। तो देखिए ये ए हो गया, यूनिवर्स था, ये ए है, और इसके बाहर की जगह बेटा ये क्या है सारी की सारी, बताओ जहां पे ए नहीं है उसको क्या बोला जाता है, ए का कॉम्प्लीमेंट। ये ए है, इसके बाहर जो जगह है ए का कॉम्प्लीमेंट, और पूरा यूनिवर्सल होता है, पूरा यू होता है। ठीक है, ए में और ए का कॉम्प्लीमेंट यूनियन है, ये वाला जो सिंबल है वो यूनियन का है, और यूनिवर्सल का मतलब टोटल सेट जिसमें से बनाए जाते हैं। तो ए में और उसका न होने का इकट्ठा करना, दोनों का टोटल बताना बेटा आपने, दोनों का क्या बताना है, टोटल। <coughs> टोटल क्या होगा देखिए, ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट का टोटल क्या होगा, ये और ये दोनों हो जाएंगे। तो ए को और ए का न मिलाने का जो टोटल होगा, यूनियन का मतलब क्या होता है बेटा, टोटल, वो किसके इक्वल है आपका, यूनिवर्सल के इक्वल है। यूनियन करने का मतलब होता है जो दोनों में कॉमन है वो भी लिया जाएगा और बाहर रह गया वो भी लिया जाएगा। इस बार कॉमन तो कुछ था नहीं, ए वाला अलग और ए का कॉम्प्लीमेंट अलग, क्योंकि जैसे एलसीएम निकालना हो आपके पास दो टर्म है, इक्कीस है थ्री इंटू सेवन, ठीक है, और एक आपके पास है फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर्टी फाइव को जगह और ले लेते हैं जिसमें दोनों टर्म अलग अलग हो, एक टर्म जैसे चार हो और एक पाँच हो, बीस हो गया आपके पास। दोनों में कुछ कॉमन है नहीं है, इनका एलसीएम जो लिया जाएगा बेटा वो क्या आएगा, एलसीएम जो आएगा थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा, फाइव भी आएगा, सेवन भी आएगा। तो यूनियन को मैंने आपको पहले भी बताया था, जैसे एलसीएम होता है वैसे थिंक रखनी है। यूनियन का मतलब जो दोनों में कॉमन है वो एक बार, अदरवाइज सारा पार्ट उठाया जाता है। तो जब ए को और ए का कॉम्प्लीमेंट को उठाऊंगा मैं तो सारे ही नंबर आ जाएंगे और सारे नंबरों को हम क्या बोलेंगे बेटा, यूनिवर्सल बोलेंगे। फाई का न होना, Phi intersection A, phi का न होना, जहां पे फाई का अपोजिट, फाई का मतलब होता है बेटा खाली और इसका अपोजिट भरा। फाई का मतलब क्या है? खाली। अपोजिट क्यों ले रहा हूं? कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ इसके ऊपर। फाई का मतलब है खाली और फाई का कॉम्प्लीमेंट भरा हुआ, और जब ये सारा ही भरा हुआ है तो उसको क्या बोला जाता है बेटा? यूनिवर्स। उसमें कोई ना कोई एक ए सबसेट भी है। उस फाई का न होना और ए के बीच में कॉमन क्या है? कॉमन का मतलब अब आ गया यूनियन, इसमें तो था यूनियन और इसमें क्या है? इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब बेटा जहां पर दोनों प्रेजेंट है, तो दोनों किस में है? इस हिस्से में ए भी है, इसमें ए भी है और यूनिवर्सल का हिस्सा भी है। तो फाई का न होना और ए के बीच में जो कॉमन हिस्सा बेटा वो किसके इक्वल है? ए के ही इक्वल है। अगला है ए में और ए के न होने में कॉमन। देखिए ये ए, ये बाहर था, ए का न होना, क्या इनके बीच में कोई बात कॉमन है? कोई भी बात कॉमन नहीं है। तो बेटा इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा? फाइव, क्योंकि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, ये तो थी आपकी 1.5 एक्सरसाइज। दो क्वेश्चन बेटा मैं 1.6 के करवा देता हूं, क्योंकि कंसेप्ट 1.5 में जो हमने समझा वही सेम आने वाला है। तो आगे देखिए क्या होगा, डायरेक्ट हम वेन डायग्राम बनाएंगे और वेन डायग्राम से आपको बताएंगे कि एक ए होता है एक बी होता है। ये आपके पास एक ए है और ये बेटा आपके पास बी है, एक ए है और एक क्या है, बी है। ठीक है, इस पार्ट को बेटा क्या कहते हैं? इस पार्ट को हम इंटरसेक्शन कहते हैं, और इसका, इसका और जो इस सारे का टोटल करें ना उसको यूनियन कहते हैं। ए यूनियन बी का मतलब बेटा टोटल, इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन जो दोनों में है, कॉमन का मतलब जो दोनों में, दोनों में तो ये हिस्सा है, और यूनियन का मतलब टोटल, ए और बी का टोटल क्या होता है दोनों को मिलाकर। जब ए यूनियन बी का टोटल करने लगे हम, ए यूनियन बी का टोटल करने लगे, numbers of A union B total पूछा इनसे, जैसे ये दो भाई है, इसने अपने प्रॉपर्टी बताई भाई मेरे पास ये ये है, N of A total property जोड़ दी, सारी आ गई ना इसमें, ये भी ए की प्रॉपर्टी यहां तक है, बी से पूछा बी की भी सारी प्रॉपर्टी आ गई, इसको क्या बोला जाएगा एन ऑफ बी। जैसे मैं एग्जांपल लूं, इसके पास बेटा गाड़ी है, बंगला है, और इनके दोनों की सौ सीर की है एक शहर में, गाड़ी बंगला है, ठीक है। ये भाई उसका है जो शहर में रहता है, दूसरा गांव में रहता है, उसके पास जैसे ट्रैक्टर है, ठीक है, और भाई खेती भी करता है कुछ साथ में, और दोनों ने मिलकर एक शॉप खरीद रखी है। ये अलग है, ये अलग है, लेकिन दोनों जुड़े हुए हैं किसके ऊपर, उनकी शॉप के ऊपर। किसी से मिलने गए, उसने पूछा भाई क्या काम धंधा करता है, वो बोला कि गाड़ी है और शहर में एक बंगला ले रखा है और साथ में एक दुकान भी है, इसने ये बताई। ठीक है, बाई चांस कभी ना कभी उसी आदमी की मुलाकात उसके दूसरे भाई से हो जाती है, उससे मिला वो, मिलने के बाद पूछा भाई क्या काम धंधा करते हो, कैसे हो, दोस्ती होगी उनके बीच में। बोला कि गांव में रहते हैं, ट्रैक्टर है, खेती करते हैं और एक शहर में दुकान है। ठीक है, अब उनके बीच में मित्रता हो गई। जैसे जैसे उन्होंने एक पार्टी समारोह में बुला लिया, उसके भाई ने भी इनविटेशन दे दिया और उसने भी दे दिया, दोनों एक जगह आ गए। उसने तो बोला तो, तो वही नहीं है, तेरे पास गाड़ी थी, बंगला था और शॉप भी थी। तो उसने सोचा भाई इसके पास भी गाड़ी बंगला शॉप है, और दूसरा जो उसका भाई था उसके पास भी उसने सुना था ट्रैक्टर है, खेती भी करता है, शॉप भी है। तो इस हिसाब से तो उसने सोचा ये तो दोनों के पास दो दो दुकान है, लेकिन एक दुकान सीर की थी, उसके ऊपर ही दोनों का क्या है, हक है। तो वो बोलेगा भाई आपने टोटल में तो दो शॉप है, लेकिन एक्चुअल में कितनी शॉप है, वो एक ही शॉप है। तो मैं ये बताना चाहता हूं, एन ऑफ ए सारा, एन ऑफ बी सारा, जो ये दोनों ने दो बार बताया ना, इसको माइनस कर देते हैं और इसको क्या कहते हैं, इंटरसेक्शन। ये फार्मूला चलेगा बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है 1.6 के फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग एन ऑफ ए 17 या एन ऑफ एक्स, एक्स किसी चीज को माना वो कह रहा है 17 है, और N of Y, N of X, अगर मैं इसको एक्स बोलूं इसको वाई बोलूं तो ये एक्स इंटरसेक्शन वाई हो जाएगा और ये एक्स यूनियन क्या हो जाएगा बेटा, वाई। एन ऑफ एक्स उसने बोला 17 है, साफ साफ लिखा शब्दों में, इंग्लिश में लिखा है। ये 23 है, दोनों का इंटरसेक्शन सेम ऐसे ही लिखा है, एक्स इंटरसेक्शन वाई वो है बेटा आपके पास 38, और हम क्या कर देंगे इसमें से माइनस कर देंगे, और ऐसा करने से हमारा एक्स यूनियन क्या आ जाएगा, वाई आ जाएगा। ठीक है, अगर एक्स इंटरसेक्शन वाई पूछे, ये पूछ रहा आपसे और इसकी वैल्यू 38 दे रखी है, तो बेटा इसकी जगह यूनियन दे रखा है तो यूनियन को 38 रख देना। ठीक है, 17 और 23 कितना हो जाएगा देखिए 40 हो जाएगा, और जैसे इसको मैं एक्स इंटरसेक्शन वाई ही, यही पूछा गया आपसे, इंटरसेक्शन ही पूछा गया। ठीक है, इसको इधर ले आते हैं, एन इंटू में एक्स इंटरसेक्शन वाई, 40 में से 38 गया तो बेटा कितना आएगा, 2 आएगा। सेम ऐसा ही क्वेश्चन नंबर क्या है बेटा आपका, सेकंड है। इसके अलावा हम जो बचे हुए क्वेश्चन है बेटा वो नेक्स्ट लेक्चर में लेके आएंगे। बेटा वीडियो अच्छी लगे ना लाइक ज़रूर कर दिया करो बेटा, और एक कमेंट, कमेंट एक दो बच्चे के आते हैं भाई, आप वन के इतने बच्चे देखते हो, जो जितने भी बच्चे भाई जुड़े हुए हमारे साथ, तो आप सभी से मैं आशा करूंगा बेटा आप कमेंट ज़रूर किए करें। कमेंट करोगे तो और भी अच्छा लगता है, थोड़ी सी उम्मीद बढ़ती है, हम भी ज़्यादा मेहनत करके आएंगे। आप बच्चों की मेहनत करते हो जो घर पर, उसी मेहनत के बलबूते पर तो हम यहाँ पे खड़े हैं। अगर जो हमने पढ़ा उसको पढ़ने वाला ही बच्चा नहीं है तो फिर उस पढ़ाने का भी मज़ा नहीं आता, क्योंकि प्रॉब्लम पूछने वाला है ही नहीं, यही नहीं पता चला भाई कैसे हम चल रहे हैं। ठीक है, तो मैं आशा करूँगा बेटा जितने बच्चे इस लेक्चर को देख रहे हैं, कंप्लीट बात सुनी है जिसने, वो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में नेक्स्ट, जल्द ही अगली एक्सरसाइज के साथ। तब हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा और हम नेक्स्ट टॉपिक की क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे बेटा। तब तक के लिए बेटा बाय बाय। ओके बेटा।